निख बावारत में एक == एपिसोड है भोग शॉंदर उस बहुत खूफ कुछ सिखाने के लिए और आप साथ लेके जाएं जितने लोग उपर बैठे हैं K Varac इपिसोड वा कि उसमें मार्मिक टच है हला कि तो यूद हुआ तो दोनीध्य दोनों तरफ से लोग मड़े 48 अक्षयो ने तीasti depression 13 दार्थ कोमाणा मतलब ताब डिटेल में सम्झा ने मतीने अरक शोनी कितने हाथ होती हैं कितने हाथी होते हैं के फठाना सूरी अठाना में ग्यादा कौर्वा के पास सथ मानों के साथ पांडीवन मताली चुट आ कॉरीच से कामरल मोग मताइए call कि यह करोड लोग उस भानिक आपरेशन तब भी थी की मिन्निय को गैर कि मारा गया वह युवराज युवक गणका तनूडर था अपने पिता अरुण की तरह इसको घ्रके मारा गया उसको गेर केमारा गया और उसके अंदर कौरव पे सब बड़े से बड़े लोग थे सब बड़े से बड़े लोगों ने अभिमन्यों को गेर के मारा आपने यह जानकारी सुनी होगी, देखी होगी, कही होगी, कही न कहीं, बड़ी भी होगी लेकिन उस पर्टिकुलर एपिसोड में जो विलन बना उसका नाम था जैदरत उसने अभिमन्यों वद तो नहीं किया, लेकिन मरे हुए अभिमन्यों को लातों से मारा जैदरत ने मरे हुए अभिमन्यों को लातों से मारा वद में शामिल नहीं था लेकिन उसने बड़े मरे हुए अभिमन्यू को लात मारी और इतिहास यह बोलता है कि जब अभिमन्यू वद हो रहा था तो अरजुन अविलेबल नहीं थे वहां पर कहीं और गए थे किसी और युद में थे लंभी कहानी उस पर नहीं जाता लेकिन जो स्टोरी और मॉर्ण बास्टोरी वह समझाना जाता जब अरजुन लॉट किया भगवान कृष्ण के साथ तो उसको पता चला कि मेरे बेटे अभिमन्यू का वद हो गया लेकिन उसको दुख इस बात का नहीं था कि मेरे बेटे का वद हुआ बोला तो रुण शित्र में योद्धा तो वीरगती को प्राप्त होते ही हैं लेकिन अपने आपको जला डाला अगली मैं अपने शरीर को समर्पित कर दूंगा अगर अगले दिन सुर्यास से पहले जैदरत को नहीं मारा मैं अब जैसे ही उसने घोशना करी एक गोल रखा एक टार्गेट रखा दोनों सेनाव में हड़कम मच गया कौराव प्रसन हुए और पा में प्लेयर तो इस था ना और पांडव इसले परशान हुए कि ये क्या कर बैठा एक दिन नट हो सके तो क्या होगा अर्जुन गया अर्जुन गया तो खेल गया और धर्म युद्धा तो शाम को संध्या के बाद जब सूर्यास्त होई आता था यूद नहीं करता था अगल थे नहीं भगवाना से लड़ रहा है तो पुछना कुछ तो निवी ट्राव मैं और जैदरत को छुपा लेगी उनका एक ही काम था की सुर्यास से पहले जैदरत को छुपा लोगा अ दिन चड़ने लगा सासे चड़ने लगी और जैसे जैसे दिन निकलता रहा कॉरव और प समय आया जब सुर्यास्त होने को ही था और जैदरत अर्जुन को नहीं मिला सब थक हार के बैठ गए अर्जुन ने अपना गांडीव गिरा दिया और पांडवा ने भगवान कृष्ण की तरफ देखा और बोला प्रभू अब तो तुम्हारा ही सारा है जैदरत नहीं है भगवान ने बोला कुछ नहीं करता हूं बोला जैदरत कहां से लाओगे भगवान ने जैदरत तो नहीं लाए उन्होंने क्या किया माया रची और बादलों को आदेश दिया और उन्होंने सूरज को ढख दिया तो उन्होंने बोला ये क्या करते हो भवान अट्मास्फेर, बोले माहौल बनाता है, और जैसे ये बादल सूरिज के सामने आये, सूरिज छुप गया, और उन नलाइकों को लगा कि सूरियास्त हो गया, बेफकूफ अपनी बेफकूफाना बाते हैं, बहुत जगा दिखा देते हैं, कहते हैं ने गदे के सर पर सींग नह जैसी सूरियास्त लगा, जो कि थुआ नहीं था, कौर्वो ने जैदरत को आगे कर दिए, बन तो कर रहा है उनको ऐसी गाली दू स्टेज पर, इस सालों, घंटा दो घंटा, कौन सी चूल मच रही थी तुआ, लेकिन कहते हैं, विनाश काले, विपरी तो गुत्तु, कौर् अरजन को देखके हसने लगा और गालियां देने लगा, कौरव हसने लगे और अरजन को गालियां देने लगे कि तयारी कर, चिताब पे चलने की, और जैसे है जैदरत सामने आया, भगवान ने आदेश दिया, और बादल सूरेश के आगे से हटे, और सूरज सामने हो गया, और जब सुर्य सामने हो गया तो अर्जून बोचका सा इखा ये क्या है उस ने भगवान कृ्ष्ण